यदि आप यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में अगर आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। सबसे पहले इसके बारे में हम जानते हैं ये होता क्या है। यूपीएससी की तरफ से कोई भी भर्ती अपडेट किया जाएगा, अगर आप यूटीआर में आप रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे, यानी कि इस संस्था में जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन है अगर आप नहीं करते हैं तो यूपीएससी की तरफ से जितनी भी भर्तियां जारी किया जाएगा उसे आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। सो बेसिकली ये फ्री में रजिस्ट्रेशन हो रहा है, आप जल्द से जल्द इस रजिस्ट्रेशन को कर सकते हैं। ये प्रोसेस अपने मोबाइल से भी आप कर सकते हैं और अपने लैपटॉप से भी आप इस प्रोसेस को कर सकते हैं। कैसे करना है यहाँ पे हम पूरा प्रोसेस जानने वाले हैं। यह रजिस्ट्रेशन 18 अगस्त 2022 से आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है। सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना है जिसका लिंक हमने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट यहाँ पे आ सकते हैं। यूपीएससी की ऑफिशियल ये वेबसाइट है। यहाँ पे आने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन करने से संबंधित बगल में आपको स्टेप मिल जाएगा। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है, इसके बाद लॉगिन करना है, इसके बाद वेरिफिकेशन करना है एंड देन अपने डैशबोर्ड पे जाके अपने डिटेल्स को चेक कर लेना है। इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा न्यू रजिस्ट्रेशन। यदि आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन किया है तो यहाँ से आप लॉगिन करेंगे। तो लॉगिन के बारे में आगे हम इसी वीडियो में चर्चा करेंगे। सबसे पहले फर्स्ट टाइम जानते हैं कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। सो रजिस्ट्रेशन करने के लिए जस्ट आपको न्यू रजिस्ट्रेशन के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने आवेदन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपकी बेसिक डिटेल्स मांगी गई हैं। सबसे पहले यहाँ पे कैंडिडेट का नाम लिखा जाएगा। इसके बाद कैंडिडेट का वही नाम दोबारा से लिखना है, यानी कि जो आप यहाँ पे नाम लिखेंगे वही नाम आप इस बॉक्स में भी लिख लेंगे। यहाँ पे आपको अपना फुल नेम लिखनी है, चाहे तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको अपने जेंडर को सिलेक्ट करना है। जो आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे सेम वही जेंडर यहाँ पे वेरीफाई कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे अपने डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ दोबारा से आप सिलेक्ट कर लेंगे एंड देन यहाँ पे आपको अपने पिता का नाम लिखना है। पिता का नाम दोबारा से इस बॉक्स में वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे माता का नाम लिखना है, वही नाम दोबारा से यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। एंड इसके बाद अगर आप माइनॉरिटी में आते हैं तो आप यहाँ पे येस करेंगे। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शंस में कई सारी रिलीजन मिल जाएंगी, जिस भी माइनॉरिटी में आते हैं उसे आप सेलेक्ट करेंगे। यदि आप माइनॉरिटी में नहीं आते हैं तो डायरेक्ट आप नो पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शंस आपका हाइड हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर लिखना है। अल्टरनेटिव यानी कि अगर आपके पास एक्स्ट्रा कोई और अदर मोबाइल नंबर है तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, नहीं तो आप इसे खाली छोड़ दीजिए। इसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी लिखना है। कोई और ईमेल आईडी आपके पास है तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, नहीं तो इसे आप खाली छोड़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने बोर्ड एग्जामिनेशन रोल नंबर लिखना है। इसमें ध्यान दीजिए दसवीं की जो रोल नंबर है वो आप लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको क्लिक करना है, इसमें कई सारे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगी।
जो भी आपको सुटेबल लगे या जो भी आपको याद रहे उस क्वेश्चन को सिलेक्ट करना है। इसके बाद उस क्वेश्चन का यहाँ पे आप अपने मन मुताबिक आंसर लिख सकते हैं। जैसे what is your childhood name, यानी कि आपका चाइल्डहुड नेम क्या है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप सेकेंड क्वेश्चन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद उस क्वेश्चन का आप यहाँ पे आंसर कर सकते हैं कि इसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड मिल जाएगा, आपको इन बॉक्स में लिखना है। अपने सभी जानकारी को लिखने के बाद चेक कर लेना है। चेक करने के बाद आपको सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपकी सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल्स आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा। आप इसमें अपने डिटेल्स को वेरीफाई कर सकते हैं। अपने सारे डिटेल्स को वेरीफाई करने के बाद आपको नीचे आना है। यदि कोई भी इन्फॉर्मेशन में गलती है तो आप यहाँ अपडेट के बटन पर क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। सारे डिटेल्स सही है तो यहाँ पे I agree का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे रिडायरेक्ट किया जाएगा, जहां पे आपको अपने ओटीपी के द्वारा वेरीफाई करना है। सबसे पहले यहां पे मोबाइल नंबर की जो ओटीपी है वो आपको इसमें लिखना है। यहाँ पे ईमेल आईडी की ओटीपी लिखनी है। ओटीपी को लिखने के बाद सबमिट के बटन पे आपको क्लिक करना है। यदि आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर अगर ओटीपी प्राप्त नहीं होता है, आपको यहाँ पे रीसेंड का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके आप दोबारा से ओटीपी को प्राप्त कर सकते हैं। सबमिट के बटन पे क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर इनके द्वारा मैसेज भी सेंड कर दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको OTR ID number मिल जाएंगी। ऊपर यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा one time registration has been successful submitted, यानी कि आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल हो चुकी है। यदि आप इस पेज को प्रिंट करना चाहेंगे तो आपको थोड़ा सा नीचे करना है। यहाँ पे आपको एक लोगो मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करके आप इसे प्रिंट आउट कर सकते हैं, चाहे आप इसे पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं। अभी फिलहाल आपकी ये रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हुआ है, अभी इसमें आगे का प्रोसेस बाकी है, जैसे आपको लॉगिन करना है, इसके बाद आगे का आपको अभी बहुत प्रोसेस करना है। इसके लिए आपको यहाँ पे लॉगिन या वन टाइम रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। यदि आप ईमेल आईडी के द्वारा वेरीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे ईमेल आईडी और यहाँ पे आपको पासवर्ड या ओटीपी को लिख के आपको आगे प्रोसेस करना है। यदि आप मोबाइल के द्वारा वेरीफाई करना चाहते हैं, जस्ट आपको इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखने का ऑप्शन मिल जाएगा। यदि आप OTR ID से आप वेरीफाई करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप इससे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपको अपने OTR ID को लिखना है, इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड लिखना है और ये कैप्चा कोड आपको इस बॉक्स में लिखना है। इसके बाद लॉगिन के बटन पे क्लिक करना है। अब फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पे अगर आप मोबाइल नंबर लिखते हैं, मोबाइल नंबर लिखने के बाद आपको जस्ट यहाँ पे ओटीपी लिखना है, तो इसके लिए गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ओटीपी मिल जाएगा, जिसकी लिमिट टाइम यहाँ पे चल रही है। आपको इस बॉक्स में वो ओटीपी लिखना है। ओटीपी को आप जैसे ही लिखेंगे यहाँ पे वेरीफाई कर लिया जाएगा। वेरीफाई करते ही ये जो लिमिट टाइम है वो ऑफ हो जाएगी, यानी कि चलना बंद हो जाएगा। इसके बाद अब आपको यहाँ पे कैप्चा कोड लिखना पड़ेगा। कैप्चा कोड लिखने के बाद जस्ट आपको लॉगिन के बटन पे क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने रजिस्ट्रेशन को वेरीफाई करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको एक बटन मिल जाएगा, click here to change gender. अगर आप जेंडर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं।
अपने जेंडर को यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, अगर नहीं चाहते तो आप इसे रहने दीजिए। इसके बाद आपको नीचे करना है, यदि आप अपना माइनॉरिटी को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, अपने माइनॉरिटी को यहाँ पे यस करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने कास्ट को सिलेक्ट कर लेना है एंड then यहाँ पे आपको पासवर्ड बनाना है। जो आप पासवर्ड यहाँ पे बनाएंगे वही सेम पासवर्ड आप इस बॉक्स में लिखेंगे। अब देखिए पासवर्ड जो बनाने का प्रोसेस है इसमें आपको नीचे बताया गया है, इसमें आपको सभी कैरेक्टर यूज करनी है। अगर आप पासवर्ड बिल्कुल स्ट्रांग बनाएंगे तो ये जो ऑप्शन है नीचे आपका सारे ऑप्शंस पे सही का ट्रिक मार्क लग जाएगा। पासवर्ड बनाने का जो प्रोसेस है यहाँ पे हम आपको बगल में एक एग्जाम्पल के रूप में देखिए दिखा रहे हैं। कुछ इस प्रकार से आपको अपने पासवर्ड को बनाना है। पासवर्ड को बनाने के बाद जस्ट आपको सबमिट का बटन मिल जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। सबमिट के बटन पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा, यहाँ पे आपका नाम दिखाया जाएगा, यहाँ पे डैशबोर्ड आपको मिल जाएगा। लेटेस्ट नोटिफिकेशन का ऑप्शन ये है कि जो भी नई भर्ती इनके द्वारा अपडेट किया जाएगा, आप जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे तो लेटेस्ट जो नोटिफिकेशन है, जो भी नया भर्ती है वो आपको यहाँ पे दिखाया जाएगा। यहाँ से आप अपने एप्लीकेशन की हिस्ट्री को चेक कर सकते हैं, यानी कि जितना भी आप आवेदन फॉर्म सबमिट किए रहेंगे यूपीएससी की तरफ से वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने प्रोफाइल को व्यू करके चेक कर सकते हैं, अपने डिटेल्स को यहाँ से आप वेरीफाई कर सकते हैं एंड then यहाँ से आप लॉग आउट हो सकते हैं। तो कंप्लीट ये प्रोसेस है। यहाँ तक अगर आप इस प्रोसेस को कर लेते हैं तो आपका जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन है आप इसमें कंप्लीट कर लिए हैं। तो ये सारा प्रोसेस था यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन पे रजिस्ट्रेशन करने का। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। यदि किसी भी प्रकार की कोई सवाल होती है तो आप इसी वीडियो के नीचे आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपने हमारे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही लेटेस्ट जॉब की जानकारी पाने के लिए, और कैसे आवेदन फॉर्म फिलअप किया जाएगा इसकी भी जानकारी आपको यहाँ पे फुल प्रोसेस के साथ मिलता जाएगा। तो फिलहाल गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।